हेलो एवरीवन, मैं नीलम तिवारी आप सभी का Magnet Brains में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको Kindergarten से लेकर 12th class तक के सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री अवेलेबल करवाए जाते हैं। जैसा कि आज हम आपको कक्षा 7 संस्कृत में हमने आपको नवम पाठ जो पढ़ाया था जिसका नाम था ahamapi vidyalayam gamishyami, इसके अब हमने लास्ट वीडियो में अनुवाद पूरा करवा दिया है। अब हम अभ्यास की ओर चलते हैं। अभ्यास का मतलब क्या होता है? जो आपके पाठ में, आपकी पुस्तक में जो प्रश्न उत्तर दिए हुए हैं उनको। तो यहाँ पे पहला प्रश्न हमारा लिखा है उच्चारणम कुरुत। अच्छा, यहाँ पर करना क्या है इन शब्दों में? हमें कुछ नहीं करना है, केवल इनका उच्चारण करना है। उच्चारण यानी इनको बोलना है। क्यों बुलवाया जाता है? बुलवाया इसलिए जाता है हर शब्द को कि जिससे कि आप उन शब्दों को बोलेंगे तो आप जब संस्कृत के इन शब्दों को बोलेंगे तो आपका उच्चारण शुद्ध होगा, यानी सही तरह से आप बोल पाएंगे। तो जैसे पहला हम शब्द बोलते हैं, आप साथ में बोलिएगा अग्रिम दिने, ठीक है, जिसमें ग में र छुपा हुआ है, छोटी की मात्रा है तो ग्री बोलेंगे, अग्रिम और दिने, ठीक है, अग्रिम दिने षडवादने। यहाँ पे आप कहेंगे ये शब्द हमें नहीं समझ में आ रहा है कि ये क्या है, तो ये अक्षर किससे मिलकर बना है? आधे डा से, और उसके बाद में वा उसमें जुड़ा हुआ है। तो पहले हम आधे डा को बोलेंगे षडवादने। कैसे बोलेंगे इसको? षडवादने। फिर कहेंगे अष्टवर्ष देशीया। हम हमेशा देखिए जैसे क्या होता है इंग्लिश में भी आपने देखे होंगे कि बड़े-बड़े जो अपने कोई भी वर्ड्स होते हैं उनको हम तोड़कर बोलते हैं तो प्रोनाउंसिएशन सही आता है। तो यहाँ पर भी वही होगा, उच्चारण हमारा शुद्ध कब होगा? जब हम उसको टुकड़ों में बोलेंगे। तो अष्टवर्ष देशीया बोलिए, अष्टवर्ष देशीया यानी अष्टवर्ष की आयु वाली। अनुग्रहणातु, क्या बोलेंगे इसको? अनुग्रह। अच्छा, ये जो होता है ना, ये री की मात्रा, तो री की जब ये दो तरह से आपको लगेगा कि इसको भी र बोलो या इसको भी र बोलो। कभी-कभी क्या होता है हम इसको भी ग्र बोल देते हैं और इसको भी ग्र बोल देते हैं, जबकि ये जो र होता है इसकी तो ध्वनि आ के साथ में निकलती है, यानी इसको ग्र कहेंगे, और री की मात्रा लगने से उसको ग्री कहेंगे। क्या कहेंगे? ग्री। ग्र और ग्री दोनों में अंतर होता है, इसमें ई जैसा हमारा स्वर निकल के आता है, ठीक है। तो हम कहेंगे अनुगृह्णातु। ये जो णा लिखा हुआ है वो पूरा है और इसमें ह हमारा आधा है, तो ह को हमने आधा बोला, अनुगृह्णातु, ठीक है। आगे बोलेंगे भवत, अब ता आधा है तो पहले हम भवत को अलग करेंगे, सदृशानाम अलग कर देंगे, तो इतने बड़े शब्द को भी हम आसानी से बोल सकते हैं। भवत सदृशानाम गृह संचालनाय, गृह संचालनाय अलग अलग करके बोलिए। व्यवस्था यही, व्यवस्था यही। अब आगे बोलेंगे महार। अब देखिए महार शब्द हमने यहां से ले लिया, महार घटा काले, महार घटा काले यानी महंगाई के समय में। आगे लिखा है अद्यई, फिर से हमने देखिए तोड़ लिया इसको, अद्यई वास्यः, अद्यैव अस्या शब्द से क्या क्या मिलकर बना था? अद्यैवास्या। फिर हमारा देखिए करतल, करतल को अलग कीजिए, वादन को अलग कीजिए और सहितम अलग करिए। करतल वादन सहितम, करतलवाद सहितम, हाथ के वादन के सहित। वैसे इसको आपको स्वयं ही करना चाहिए, लेकिन छोड़ देंगे, आप करेंगे नहीं, इसलिए हमने करवा दिया उसको, ठीक है। अब हम दूसरे प्रश्न पर चलते हैं। लिखा है एक पदेन उत्तराणी लिखत, यानी एक पद के द्वारा आपको उत्तर लिखने हैं। अच्छा, पद और शब्द में अंतर क्या होता है? जैसे हमने आपको बार-बार ये चीज बता देते हैं, इसलिए कि हो सकता है कोई बच्चा आज ही पहली बार देख रहा हो और उसने पिछले वाले वीडियो नहीं देखे हो, तो ये चीज हम आपको बताएं कि पद और शब्द में अंतर क्या होता है। वृक्ष हमारा शब्द है और विभक्ति लग जाए तो वो पद बन जाता है। कभी भी ये नहीं समझिएगा कि शब्द और पद एक ही बात होती है, नहीं। जो हिंदी और बिना विभक्ति का जो हमारे सामने शब्द लिखा होता है वो शब्द कहलाता है, लेकिन उसमें जब विभक्ति लग जाती है तब वो पद बन जाता है। तो यहाँ पे जो उत्तर देने हैं वो एक, बच्चे समझते हैं कि एक शब्द में उत्तर देना है, एक शब्द में नहीं देना है, एक पद में उत्तर देना है, और सामने वो इसीलिए पद ही लिखते हैं, शब्द नहीं लिखते हैं। एक पदेन उत्तराणी लिखत, एक पद के द्वारा उत्तर देना है आपको सिर्फ। तो लिखा हुआ है गिरजायाः गृह सेविकाया, गिरिजा की गृह सेविका का नाम किमासीत। किमासीत शब्द मिलकर बना है हमारा किम और आसीत शब्द से। आसीत का अर्थ होता है था, किम का अर्थ हुआ क्या, ठीक है। तो यहां पर लिखा है गिरिजा की, गिरिजा शब्द में षष्ठी विभक्ति लगी है तो काकी के का अर्थ निकाला। गिरिजा की गृह सेविका का, दोनों में ही काकी के का अर्थ, देखिए यहाँ पे भी याह लगा है, यहाँ पर भी याह लगा है, दोनों में ही षष्ठी विभक्ति लगी है तो काकी के का अर्थ हम निकाल रहे हैं। गिरिजा की गृह सेविका का नाम क्या था, क्या था नाम? तो अब आप बताइए, याद है आपको? आपने अभी हमने आपको अनुवाद करवाया था, पाठ पढ़ाया था, उसमें हमने क्या नाम बताया था कि उसका नाम क्या था? आप बताएंगे दर्शना। क्या नाम था उसका? दर्शना, ठीक है। अब कहां पे आप लिखोगे इसको? किम के स्थान पे। ये जो किम लगा हुआ है, किम के स्थान पे आपको क्या लिखना है? दर्शना लिखना है। तो आप कहेंगे आसीत कहां से आया? क्योंकि हमें किम के स्थान पे दर्शना को लिखना था। किसके स्थान पे? इसकी, आसीत के स्थान पे नहीं लिखाना था, तो आसीत को हमने अलग कर दिया। तो हमारा जो उत्तर बनेगा वो कैसे बनेगा? या तो देखिए सिर्फ एक पद में आपको लिखना है, कुछ मत कीजिए, सिर्फ यहाँ पे आप दर्शना लिख दीजिए और आपका उत्तर हो गया।
ठीक है, कुछ नहीं, लेकिन आप उसको वाक्य के रूप में बना सकते हैं। सामने वाक्य तो आपको सामने से ही मिल रहा है, ऊपर से प्रश्न में से ही मिल रहा है, तो वाक्य में लिख दीजिए। तो कितना बस करना है, पूरा लिखेंगे, बस किम के स्थान पे इसको लिख देंगे। आप लिखेंगे गिरजायाः गृह सेविकायाः नाम, गिरजा की गृह सेविका का नाम दर्शना था। किम के स्थान पे दर्शना लिख दिया और आसीत यहां से तोड़कर इधर लिख दिया और आपका उत्तर बन गया। ठीक है, क्या नाम था? दर्शना था। ठीक है, अब लिखा है दर्शनायाः पुत्री कति वर्षीया आसीत। दर्शना की जो पुत्री थी, कति यानी कितने, कति का अर्थ क्या होता है? कितने। और जो जब कितने पूछा जाता है, हाउ मैनी पूछा जाता है, तो आपको क्या देते हैं आंसर में? नंबर बताते हैं। तो यहाँ पर भी वही करना है। उन्होंने कहा दर्शनायाः पुत्री, दर्शना की पुत्री कति वर्षीय आसीत, कितने वर्ष की थी? तो कति के स्थान पे आप लिखेंगे आठ वर्ष की थी। तो आठ को कहते हैं हम संस्कृत में अष्ट। क्या कहते हैं? अष्ट। बस क्या करना है, या तो सिर्फ आप सीधा अष्ट लिख दीजिए और अष्ट वर्षीय लिख देंगे तो और भी अच्छा लगेगा कि आठ वर्ष की। ठीक है, और नहीं थोड़ा वाक्य में बनाना चाहते हैं तो और अच्छी बात है, सामने से ही लिख दीजिए कति के स्थान पर ही, तो बस हमें उत्तर लिखना है। उत्तर तो एक पद में ही दे रहे हो आप, बाकी तो वाक्य कहाँ से ले रहे हो? प्रश्न से। दर्शान दर्शनायाः पुत्री अष्टवर्षीया आसीत, उत्तर आपका बन गया। ठीक है, आगे लिखा है अद्यत्वे शिक्षा अस्माकं कीदृशः अधिकारः। आज अद्यत्वे यानी आज शिक्षा हमारा कैसा अधिकार है? कीदृशः, कीदृश का अर्थ होता है कैसा, कीदृश का अर्थ क्या होता है? कैसा। तो आज शिक्षा हमारा कैसा अधिकार है, तो कीदृश के स्थान पे आप लिखेंगे मौलिकः। कीदृश में प्रथमा विभक्ति तो मौलिक में भी प्रथमा विभक्ति। ठीक है, तो यहाँ पे हमने क्या लिखा, बोले अद्यत्वे शिक्षा अस्माकं, या तो सिर्फ केवल मौलिक अधिकार लिख दीजिए, उत्तर हो गया, और नहीं तो पूरा वाक्य बना दीजिए, अद्यत्वे शिक्षा मौलिकः अधिकारः, बस बन गया आपका उत्तर। एक ही वाक्य एक ही पद में दे रहे हैं, शब्द में नहीं दे रहे हैं, पद में लिख रहे हैं, हर एक में विभक्ति लगाई जा रही है। आगे लिखा है दर्शनायाः पुत्री कथम नृत्यति। कथम यानी किस प्रकार, कथम का अर्थ क्या हुआ? किस प्रकार। कथम शब्द में द्वितीय विभक्ति लगी है, नपुंसक लिंग रूप में इसका क्या आएगा? उत्तर आएगा। दर्शना की पुत्री किस प्रकार नाचती है, तो आप कहेंगे दर्शनायाः पुत्री, दर्शना की पुत्री करतल वादन सहितम, करतल वादन के साथ नृत्यति, नाचती है, करतल वादन सहितम नृत्यति। अच्छा, यहाँ पर भी ये जो लिखा हुआ है, यहाँ पर भी वादन शब्द में ना यहाँ पर आएगा, करतल वादन सहितम जहां पे उच्चारण उच्चारण कर रहे थे वहां पर भी। ठीक है, आगे देखते हैं, हमारा प्रश्न नंबर तीसरा आता है पूर्ण वाक्य उत्तर, यानी पूर्ण वाक्य में अब हमें उत्तर देना है। अब हमें एक पद में नहीं देना है, एक जो शब्द लिख रहे थे वो नहीं करना है, पूरा वाक्य लिखना है आपको। ठीक है, तो पहला प्रश्न है अष्ट वर्ष देशीया दर्शनायाः पुत्री। अष्ट वर्ष यानी आठ वर्ष की दशा की, यानी आठ वर्ष की आयु वाली दर्शना की पुत्री किम समर्था आसीत, क्या करने में समर्थ थी। अब यहाँ पर ये जो शब्द है अ, अ दिखा रहा है यहाँ पे, समर्थासीत, समर्थ आसीत, क्या करने में समर्थ थी। तो अब हमें क्या करना है यहाँ पे, अब किम के स्थान पे हमें उत्तर लिखना है, क्या करने में थी। किम का अर्थ क्या होता है, क्या। तो आपको हमने पाठ पढ़ाया था तो क्या बताया था कि जो आठ वर्ष की पुत्री थी, दर्शना बताती है कि उसकी पुत्री पूरे घर का काम कर लेती है, एक पूरे घर का काम कर लेती है। तो यहाँ पे हमें उसी चीज को बताना है। तो हम क्या कहेंगे, अष्ट वर्ष दर्शनीय कहेंगे, अष्ट वर्ष देशीय दर्शनायाः पुत्री, आठ वर्ष की उम्र वाली दर्शना की पुत्री घर का संपूर्ण कार्य कर तुम। अब देखिए हमें क्या बोल लिखना है, घर का। ठीक है, अब हिंदी में जैसे अगर आप लिखेंगे तो आप क्या कहेंगे, घर का पूरा काम करने में, ठीक है, मैं समर्थ थी। ठीक है, इस प्रकार से ही आप उत्तर देंगे कि आठ वर्ष की जो दर्शना की पुत्री है घर का पूरा काम करने में समर्थ थी। तो यहाँ पे घर शब्द में हमें का का अर्थ लगाना है। घर के साथ में क्या लगी हुई है, का लिखा हुआ है, और का को लिखने के लिए संस्कृत में षष्ठी विभक्ति लगाते हैं, इसलिए घर शब्द में हमने गृह से लिखा, घर का। अब पूरा शब्द कैसा है, अव्यय है, तो जिसका अर्थ हुआ संपूर्ण। ये जो संपूर्ण शब्द है ये हमारा नहीं बदलता है कि किसी के लिए कुछ हो जाए, मतलब विभक्ति या लिंग या वचन के लिए कुछ अलग हो नहीं होगा। ठीक है, पूरा का अर्थ हुआ संपूर्ण। कार्य, अब कहेंगे कार्य शब्द, कार्य हमारा नपुंसक लिंग है तो कह दिया कार्यम। कर तुम करने में, अब ये करने में जो शब्द है या करने के लिए या मैं का अर्थ लगाना है तो तुमन प्रत्यय लगा देते हैं, तो यहाँ बता दिया कर तुम यानी करने में, और समर्थ आसीत यहाँ से समर्थ थी तो समर्था सीत यहाँ से मिल गया समर्थ आसीत। तो इस प्रकार से ये हमारा उत्तर बन जाता है। हमेशा कहते हैं कि शब्द रूप बच्चों को थोड़ा सा कंफ्यूजन होती है, कहते हैं थोड़ा समझ, बार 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 यही बात कह रहे हैं कि शब्द रूप याद कर लीजिए। हमने इतने सारे वीडियो बनाए हैं, सिक्स्थ के बनाए हैं, एट्थ हो गया, नाइन्थ हो गया, टेंथ हो गया, चार क्लासेस में हर एक के लिए शब्द रूप बनाए हैं। और ऐसा नहीं है कि जिस सातवीं कक्षा है उसके लिए शब्द रूप कुछ अलग बदल जाएंगे या उनका अर्थ अलग हो जाएगा, नहीं होगा, समान ही रहना है। शब्द रूप याद कर लेंगे। ये सारी चीजें जो हम एक एक बोलते हैं ना, हम कहते हैं षष्ठी विभक्ति लगी है, तो आप देखते से ही समझ जाएंगे कि हाँ मैडम ने कहा षष्ठी विभक्ति क्या होता है, विभक्ति क्या होते हैं, वचन क्या होते हैं, कारक क्या होते हैं, चिन्ह, सब समझ जाएंगे। एक बार वीडियो जरूर देख लीजिए आप, किसका, शब्द रूपों का, अकारांत और आकारांत दो ही देख लीजिए। अकारांत बालक का कर लीजिए, बालिका का कर लीजिए, अर्थ समझ जाएंगे आप, ठीक है। अब फिर से हमारा दूसरा प्रश्न लिखा है, दर्शना कति गृहाणाम कार्यम करोति स्म। दर्शना कितने घरों का कार्य करती थी, दर्शना कितने घरों का काम करती थी, अब हमें बताना है। तो कति लिखा है, कति का अर्थ हुआ है कितना या कितनी, यहाँ पे हमारी संख्या आएगी। तो उसने क्या कहा था कि मैं कितने घरों का काम करती हूँ, उसने बताया था मैं पूरे दिन में पाँच छह घर का पूरा काम करती हूँ। तो यहाँ पे हम लिखेंगे पंच षड गृहाणाम, पांच छह घरों का। अब पांच और छह अलग लिख दीजिए, पंच षड, और फिर कति के बाद तो पूरा आप, आपका वाक्य देखिए यहीं से लिखा हुआ है, दर्शना पंच षड गृहाणाम कार्यम करोति स्म, और ये प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पे पूर्ण विराम लगा देंगे, आपका उत्तर बन जाएगा। लीजिए, कोई बड़ी बात है इसमें। यहाँ पर भी कितना था, केवल इतना लिखना था, गृहस्य संपूर्ण कार्यम कर्तुम, बस आपका उत्तर बन गया था। यहाँ पे कति के स्थान पे पंचो षड लिख गया, आपका उत्तर हो गया। पूर्ण वाक्य भी देखिए पूरे वहीं से मिल रहे हैं आपको, है ना। अब यहाँ पे लिखा है मालिनी, मालिनी जो है स्व प्रतिवेशिनी, अपनी पड़ोसन की प्रति किम कथयति, अपने पड़ोसन को क्या कहती है, अपनी पड़ोसन को क्या कहती है। तो आप बताएंगे यहां से किम को हटाएंगे, किम कथयति को हमें बताना कि क्या कहती है, तो कहना वाक्य आपको बताना है ना, तो किम कथयति हटा देंगे। आप कहेंगे फिर बाद में कथयति बाद में लगा सकते हैं। मालिनी स्वप्रतिवेशिनी कहते हैं, मालिनी जो है अपनी वेशिनीम, यहाँ पे अनुस्वार जरा जरूर लगा लीजिएगा क्योंकि यहाँ पे प्रति लगा है, प्रति के साथ में द्वितीय विभक्ति आती ही है। कहते हैं मालिनी स्वप्रतिवेशिनीम प्रति, अपनी पड़ोसन के प्रति कहती है कि गिरिजे मम पुत्रः, मेरा पुत्र, मातुल गृहम प्रति प्रस्थितः, मेरा मेरा जो पुत्र है मामा के घर गया है। काचिद यानी कोई भी, काचिद यानी कोई भी अन्य कामपि, कामपि कमपि नहीं होगा, कामपि कहेंगे कार्यम महिला कार्यार्थम जानसी तर्हि प्रेषय कथयति। कहते हैं कोई भी, कोई भी कुछ भी या कोई भी अन्य महिला कार्य के लिए जानती हो तो प्रेषय कथयति, तो भेजना, ऐसा कहती है, ठीक है।
आगे लिखा है, अद्यत्वे छात्रा विद्यालय किम किम निशुल्क प्राप्नुवन्ति। अद्यत्वे आज छात्र जो है विद्यालय में क्या क्या निशुल्क प्राप्त करते हैं, क्या क्या प्राप्त करते हैं, तो आपको किम किम के स्थान पे लिखना है कि क्या क्या चीजें आपको निशुल्क मिलती हैं। तो आप लिखेंगे अद्यत्वे छात्रा विद्यालय शिक्षा गणवेशम पुस्तकानि पुस्तकस्यूतम पादत्राणाम मध्याह्न भोजनम छात्रम कहते हैं छात्रवृत्तिम च और छात्रवृत्ति निशुल्कम प्राप्नुवन्ति, निशुल्क प्राप्त करते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से ये हो गया आपका उत्तर। किम किम के स्थान पे आपने बता दिया कि क्या क्या चीजें उन्हें मुफ्त में मिलती हैं, फ्री में मिलती हैं। अब आगे हमारा प्रश्न आता है, रेखांकित पदम आधात्य प्रश्न निर्माणम कुरुत। रेखांकित जो पद हैं उनके स्थान पर आपको क्या करना है, प्रश्नों का निर्माण करना है, उनको हटा करके। बार बार वही चीज आती है कि शब्द रूप जहां याद हो जाते हैं ये सारी चीजें आपको आसान हो जाएंगी। यहाँ पर हमें क्या करना है, जो रेखांकित पद होगा प्रश्न निर्माण करना किसी भी क्लास में सब एक ही समान होता है, बस तरीका आना चाहिए। तरीका कहता है कि ये जो रेखांकित जो भी शब्द हो उसकी तीन चीजों को पहचान लीजिए, लिंग, विभक्ति, वचन। लिंग पहचान लीजिए उसका पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग है, नपुंसकलिंग है। विभक्ति पहचान लीजिए कि विभक्ति कौन सी लगी है और वचन कौन सा लगा हुआ है। ये तीन चीजें पहचान ली तो आपका प्रश्न निर्माण हो जाएगा। कैसे? जैसे यहां पर अभी हमने कहा मालिनी, अब हमें द्वारम उद्घाटयति कर रही है, बोल रही या कुछ भी कर रही है, उससे हमें कोई मतलब नहीं, हमें तो रेखांकित पद को हटाना है, उसकी जगह पर प्रश्नवाचक शब्द लगा देना है, आपका प्रश्न निर्माण हो जाएगा। तो क्या करेंगे हम, मालिनी देखेंगे, मालिनी शब्द में लिंग कौन सा है, मालिनी कहेंगे ये तो स्त्रीलिंग है। विभक्ति कौन सी है, बोले प्रथमा विभक्ति है, क्योंकि उसमें और कोई भी मालिनी का केवल नाम दिखाई दे रहा है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं दिखाई दे रहा है। तो बालिका हो गया, नदी हो गए, आकारांत और ईकारांत ऐसे शब्द होते हैं जिनके प्रथमा विभक्ति एक वचन में उनके रूप में कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो हमने तीन चीजें पहचानी, स्त्रीलिंग, प्रथमा विभक्ति, एक वचन। अब इनका क्या करना है, इनका ये करना है कि इनमें हमें जाना है किम के शब्द रूपों पे। कहाँ जाना है, किम के शब्द रूपों में। और किम का शब्द रूप कौन सा वाला जाएगा, किम के जो शब्द रूप है तीनों के लिए अलग बनते हैं, पुल्लिंग के लिए अलग बनते हैं, स्त्रीलिंग के लिए अलग बनते हैं, नपुंसक लिंग के लिए अलग बनते हैं। तो हम किम के स्त्रीलिंग वाले शब्द रूपों में जाएंगे और उसकी प्रथमा विभक्ति एक वचन का रूप का उठा के लिख देंगे। अब आप कहेंगे का बनता है, बोले हाँ बिल्कुल बनता है। अगर आपने पढ़ा होगा तब आप देखेंगे कि प्रथमा विभक्ति में किम का जो स्त्रीलिंग का रूप बनता है वो एक वचन में बनता है हमारा का द्विवचन के लिए बनता है हमारा के और बहुवचन के लिए बनता है का। बहुवचन के लिए क्या बनता है? का। इस प्रकार से रूप बनते हैं का के काह द्वितीय विभक्ति में बन जाता है हमारा काम के काह और फिर बनता है हमारा कस्या कयाह काभ्याम के का भी। इसी प्रकार से हमारे रूप बनते जाते हैं जैसे बालिका के बनते हैं। तो यहाँ पे हमें क्या उठाना था? प्रथमा विभक्ति एक वचन का रूप उठाना था, क्योंकि जो मालिनी शब्द है वो स्त्रीलिंग का है, प्रथमा विभक्ति एक वचन का है। तो बात बस यही है कि अगर हमें शब्द रूप है तो तो आप फटाफट से लिख देंगे कि मालिनी के स्थान पे का लिख देना है कि मालिनी में प्रथमा विभक्ति एक वचन है तो का में भी प्रथमा विभक्ति एक वचन का शब्द रूप उठा के रख देंगे और हमारा प्रश्न का निर्माण हो जाएगा। अब यहाँ पर भी देखिए वही चीज आ गई, लिखा है शिक्षा सर्वेशाम बलानाम, बलानाम नहीं होगा बालानाम होगा, सभी बालकों का सर्वेशाम बालानाम। अब यहाँ पर देखिए विभक्ति पहचानिए, तो यहाँ पे सर्वेशाम बाला नाम में षष्ठी विभक्ति बहुवचन लगा हुआ है। बाल शब्द कैसा है हमारा? पुल्लिंग है, क्योंकि अकारांत है। बाल शब्द क्या होता है? बाल का अर्थ क्या होता है? बच्चे। बाल का अर्थ क्या होता है? बच्चा। और बालाह हो जाते हैं बहुत सारे बच्चे, क्योंकि बहुवचन का रूप, और वहीं पे उसमें नाम लगा दिया तो जिसका अर्थ हो गया बच्चों का, क्योंकि षष्ठी विभक्ति काकी के का अर्थ बताती है और बहुवचन कह रहा है कि एक बच्चे का नहीं है, बहुत सारे बच्चों की बात हो रही है, इसलिए बाला नाम जो शब्द है वो क्या कह रहा है? बच्चों का। अब जबकि बाला नाम शब्द में हमारे पास षष्ठी विभक्ति बहुवचन लगा हुआ है तो हमें जो किम का शब्द रूप है वो कौन सा लेना पड़ेगा? षष्ठी विभक्ति और बहुवचन वाला। तो जब आप पुल्लिंग वाले शब्द रूपों में जाएंगे तब उसके षष्ठी विभक्ति के रूप देखेंगे तो हमारे क्या बनते हैं पुल्लिंग और नपुंसक लिंग के लिए? पुल्लिंग और नपुंसक लिंग के लिए बिल्कुल एक जैसे बनते हैं। तो हमारा षष्ठी विभक्ति एक वचन में रूप बनता है कस्यः, द्विवचन के लिए बनता है कयोः और बहुवचन के लिए बनता है हमारा केशम। कस्यः कयो, कस्य कयो और केशाम। तो यहाँ पर हमें क्या लेंगे? षष्ठी विभक्ति बहुवचन का रूप केशाम उठा के उसकी जगह पे लिख देंगे और आपका बन गया। यहाँ पर भी देखिए, ये देखिए मालिनीम शब्द को, अब हम पूरे शब्दों को क्यों नहीं पढ़ रहे हैं? क्योंकि पूरे में आगे पीछे कुछ भी लिखा रहा है, हमें उन चीजों से कोई मतलब नहीं है। बस उस रेखांकित शब्द की जगह हमें प्रश्नवाचक शब्द को उठा के लिख देना है और आपका प्रश्न निर्माण हो जाएगा। अब यहाँ लिखा है दर्शना आश्चर्येण मालिनीम पश्यति। मालिनी शब्द को ले लीजिए, मालिनी में क्या लगी है? अनुस्वार। अब ये क्या लिखा है?
मालिनीम, ठीक है। और मालिनीम हमने आपको बताया है कि अनुस्वार या माँ हलंत कहाँ आता है। किसी भी शब्द में माँ हलंत अंत में या अनुस्वार हमारा कहाँ आता है? द्वितीय विभक्ति एक वचन में आता है। किसमें आता है? द्वितीय विभक्ति के एक वचन में, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, मालिनी कौन है? स्त्रीलिंग है। तो किम के कौन से वाले शब्द रूपों के पास जाएंगे हम? स्त्रीलिंग वालों के में, और उसमें भी द्वितीय विभक्ति एक वचन में जाएंगे। तो प्रथमा विभक्ति में अभी हमने आपको बताया था क्या बनते हैं, का, के और काह किम के शब्द रूप। और द्वितीय विभक्ति में हमारे बनते हैं काम, के और का। तो यहाँ पे द्वितीय विभक्ति एक वचन का रूप क्या है हमारा? काम, तो लगा दिया, ये हो गया। माँ हलंत जरूर कर दीजिएगा। दर्शन आश्चर्य काम पश्यति, किसको देखती है? मालिनी को देखती है, बस को का अर्थ आ गया। क्योंकि विभक्ति इसलिए लगाई जाती है क्योंकि हर एक विभक्ति में अपना अर्थ छुपा हुआ रहता है। जैसे यहाँ पे केशाम में छुपा हुआ था कि किस का, काकी के का अर्थ छुपा था, इसमें को का अर्थ छुपा हुआ है कि किस को देखती है, है ना। तो विभक्ति इसीलिए लगाते हैं जिससे कि उनका अर्थ उसके साथ में बना रहे। अब आगे लिखा है दर्शना तस्या पुत्री च मिलित्वा परिवारस्य भरण पोषणम कुरुतः स्म, यानी करती थी किसका? परिवार का। अब हमें सब कुछ नहीं करना, हमें परिवार में देखना है कौन सी विभक्ति है। परिवार शब्द में स्या लगा हुआ है, स्या कहाँ लगता है? षष्ठी विभक्ति एक वचन में लगता है। जैसे बालक बालकस्य बन जाता है, राम रामस्य बन जाता है, पुस्तक पुस्तकस्य बन जाता है। तो हमें क्या करना है, बोले परिवार में स्या लगा है तो षष्ठी विभक्ति एक वचन का किम का रूप लगा देंगे हम, कस्य। क्योंकि अब आप कहेंगे क्यों इसमें आपने लिंग विभक्ति क्यों नहीं कहा? क्योंकि परिवार जो शब्द है कैसा है? अकारांत है, और अकारांत शब्दों में अकारांत चाहे आपके पुल्लिंग हो चाहे नपुंसकलिंग के हो, दोनों के कैसे होते हैं? तृतीया से सप्तमी तक के, तृतीया से सप्तमी विभक्ति तक के रूप बिल्कुल एक जैसे बनते हैं। बस फल और अगर पुस्तक, फल और अगर बालक के शब्द रूपों को देख रहे हो तो उनमें आप अंतर देखोगे तो केवल प्रथमा और द्वितीया विभक्ति में होता है। बाकी तृतीया से सप्तमी तक जैसे नपुंसक लिंग के रूप बनते हैं वैसे ही हमारे पुल्लिंग के बनते हैं, बिल्कुल समान होते हैं। तो यहाँ पर भी हमने क्या कहा कि अकारांत है तो चाहे पुल्लिंग हो या नपुंसक लिंग हो, बात तो एक ही है, षष्ठी विभक्ति ही है इसमें लगी हुई है, षष्ठी विभक्ति एक वचन। और अकारांत जो अगर इनके रूप समान होते हैं तो किम के भी रूप समान होते हैं। किम के भी आप देखेंगे, किम की जरा रूप आज देखिएगा शब्द रूपों में, तो उसमें आप देखेंगे कि पुल्लिंग और नपुंसक लिंग के तृतीया से सप्तमी तक के एक ही तरह के रूप निकलते हैं। तो अब भले ही परिवार चाहे पुल्लिंग बना हो या नपुंसक लिंग बना हो, हमारी षष्ठी विभक्ति एक वचन का हमें रूप लगा देना है, तो किम का षष्ठी विभक्ति एक वचन का रूप देखेंगे तो क्या बनता है? कस्य बन जाता है। बालक होता तब भी बालकस्य आता, परिवार है तो तब भी परिवार से आ गया, पुस्तकस्य होता तो तब भी कस्य आ जाता। ठीक है, तो यहाँ पे हमने षष्ठी विभक्ति एक वचन का रूप कस्य लिख दिया। सिर्फ विभक्ति पहचान लीजिए, उसके स्थान पे उत्तर लिख दी, प्रश्नवाचक शब्द लिख दीजिए, आपका प्रश्न का निर्माण हो जाएगा, बाकी का कुछ नहीं करना आपको। हाँ, लास्ट में जरूर प्रश्नवाचक चिन्ह लगा देना, ये जरूरी होता है। ठीक है, आगे लिखा है संधि विच्छेदम पूर्यत, संधि विच्छेद को पूर्ण कीजिए। वैसे तो हम आपको जब पढ़ा रहे थे तभी ये चीजें हम आपको तोड़ तोड़ के बता ही रहे थे, वही यहाँ पे आ गई है। बस एक ये है कि ग्रामम प्रति जो लिखा हुआ है, यहाँ पे एक मोनुस्वार संधि हुई है। क्या हुआ होता है उसमें, अगर इसको विच्छेद करके देखें तो ये दो शब्दों से मिलकर बना है, ग्रामम और प्रति से। अब आप कहोगे इसमें अंतर क्या हुआ? यहाँ पर एक मोनुस्वार जो संधि होती है वो क्या कहती है कि अगर कोई पद, पद क्यों कहा हमने, क्योंकि ग्राम शब्द में मां हलंत यानी द्वितीया विभक्ति लगी हुई है। यदि किसी पद के अंत में म हलंत लगा हुआ हो और उसके बाद में कोई व्यंजन वर्ण आ रहा हो तो ये जो म हमारा होता है वो अनुस्वार में परिवर्तित हो जाता है। तो इस प्रकार से ग्रामम पति प्रति लिख दिया जाता है। जैसे लिखा हुआ हो हरिम वंदे, तो हम कैसे लिखेंगे इसको, ये जो म हलंत है, हरि शब्द में द्वितीय विभक्ति लगी तो हरिम बन गया, और हरिम के बाद में क्या है, हमारा व्यंजन वर्ण आ रहा है, इसीलिए हमारा जो शब्द बनेगा, जो म हलंत है, वो अनुस्वार में परिवर्तित हो जाएगा और ये बनेगा हरिम और हम लिख देंगे वंदे। ठीक है, तो ये आपका हो जाता है। आपने एक और चीज से हम आपको उदाहरण देके बता देते हैं। आपने देखा होगा कि अहम जो शब्द है कई जगह पे तो इस प्रकार से लिखा होता है और कई जगह पे सिर्फ इस ऐसे लिखा हुआ होता है, कहीं पे अहम होता है, कहीं पे ये अनुस्वार वाला होता है। क्यों? क्योंकि जिसके बाद में यहाँ पर क्या होता है, जहां पे इधर कोई व्यंजन आ गया, अहम वसति, जैसे ही वसति या व्यंजन लिख गया वैसे ही ये मां हलंत हमारा अनुस्वार में परिवर्तित हो जाता है। तो यहाँ पर यही संधि हुई है कि कौन सी मोनुस्वार संधि हुई है, जिसमें कि ग्रामम का जो अनुस्वार था वो मां हलंत में परिवर्तित होके हमने विच्छेद किया तब सही रूप में लिख दिया, लेकिन संधि हुई तो वो अनुस्वार में बदल गया था। ठीक है, अच्छा, यहाँ पे ये कार्यार्थम किन शब्दों से मिलकर बना था, कार्य और अर्थम से, और यहाँ पर हमारी हुई थी दीर्घ संधि। पढ़ाते में अनुवाद करता करवाने में हम ये सब आपको बताते गए थे। यहाँ पर भी हमने आपको बता दिया था करिष्यति ईशा शब्द से ये दोनों मिलकर बने हैं, जिनमें कि यहाँ पे जो यण संधि का यहाँ नियम लगा है, ई की मात्रा यहाँ में बदल गई और ई यहाँ पे आके मिल गया, इसीलिए ये ता आधा दिख रहा है आपको, याक में ए की मात्रा दिख रही है और ए का लोप होके शा इसमें मिल गया है। करष्यतेषा मिलकर बना है करष्यति ईशा शब्द से।
स्वोदर पूर्ति गुण संधि हुई थी, स्व और उदर पूर्ति शब्द से मिलकर बना था यहाँ पे। अप्यमेवम किससे मिलकर बना था? अपि और एवं से। अगर आपने अनुवाद देखा है तो ये देखते चुटकियों से आप इनको कर दोगे, क्योंकि हर एक शब्द का हमने आपको तोड़ तोड़ कर अर्थ बताया है। आगे लिखा है हमारा छठवां प्रश्न आता है, समानार्थक पदानि मेलयत। समानार्थक पदों का आपस में मेलन करना है, मिलाना है। तो जैसे कि लिखा है आश्चर्येण, आश्चर्य के साथ में या आश्चर्य के द्वारा। तो यहाँ पर जब तृतीया विभक्ति लगी है तो इसका हमें जो समानार्थक ढूंढेंगे उसी विभक्ति वाला ढूंढेंगे जिसमें तृतीया विभक्ति। तो आश्चर्य का अर्थ क्या होता है? विस्मय। समानार्थक का अर्थ होता है समान अर्थ। आश्चर्येण तो यहाँ पे हो जाएगा विस्मयेन, विस्मय के साथ। उल्लासेन, उल्लास के साथ तो हो जाएगा प्रसन्नता या प्रसन्नता के साथ। परिवारस्य, परिवार का, तो परिवार का समानार्थक क्या होता है? कुटुंब। अच्छा, परिवार में षष्ठी विभक्ति तो कुटुंब में भी षष्ठी विभक्ति। अध्ययनस्य यानी अध्ययन का, की के का अर्थ निकलेगा अध्ययन का, तो पठनस्य यानी पढ़ने का। कालह, कालह में प्रथमा विभक्ति, तो काल और समय एक ही बात होती है। आश्चर्य और विस्मय एक बात होती है, उल्लास और प्रसन्नता अलग हो, एक ही बात होती है। परिवार और कुटुंब समान होते हैं, अध्ययन और पठन एक ही बात होती है, और हमारा काल और समय समानार्थक होता है। बस इसमें देखना यह है कि विभक्तियां दोनों देखिए समान बनी हुई हैं, ठीक है। अब विलोम पद देख लेते हैं। लिखा हुआ है क्रेतुम, क्रेतुम यानी खरीदना, क्री धातु का अर्थ होता है खरीदना, क्रेतुम यानी खरीदने के लिए, तो उसका उल्टा क्या होगा? बेचने के लिए। तो विलोम पद क्या मिल जाएगा इसका? विक्रेतम। क्रेतम, क्रेतुम का अर्थ हुआ खरीदने के लिए, तो विक्रेतुम यानी बेचने के लिए। स्वह आने वाला कल, तो उसका उल्टा क्या होगा? बीता हुआ कल। आने वाला कल, तो उसका उल्टा क्या हुआ? बीता हुआ कल। तो स्वह और ह्यः को कहते, बीते हुए कल को कहते हैं हम ह्यः, यस्टरडे जिसको आप कहते हो, कल किया था, बीते हुए कल की बात जो करते हो, ठीक है। स्वह टुमारो, ह्यः यानी यस्टरडे। ग्रामम, ग्राम का अर्थ क्या हुआ? गांव, तो उसका उल्टा क्या होगा? शहर, शहर को कहते हैं नगर, तो ग्रामम ये हो गया नगरम। समीपस्थम, समीप में स्थित, तो इसका उल्टा क्या होगा? दूरस्थम, दूर स्थित हो। जो समीप का अर्थ होता है पास में, समीपस्थम यानी पास में स्थित और दूरस्थम यानी दूर स्थित हो। पृच्छति यानी पूछना, तो उसका उल्टा क्या होगा? उत्तर देना या कहना, तो हो जाएगा पृच्छति, पूछती है तो कहती है। उल्टा उत्तरति शब्द होता तब उसको भी सही कर देते, इसमें कथयति है तो हमने कथयति में मिला दिया उसको, ठीक है।
आगे हमारा अंतिम प्रश्न आता है प्रश्न नंबर सात। लिखा हुआ है विशेषण पदैः सह विशेष्य पदानि योज्यत। विशेषण पदों के साथ में विशेष्य पदों को जोड़िए। अच्छा, विशेषण विशेष्य क्या होते हैं? विशेषण विशेष्य आपको पता है क्या होता है? क्योंकि भाई आप जब मिलान कर रहे हो तो सबसे पहले आपको ये तो पता होना चाहिए कि हम मिलान जो कर रहे हैं वो हम किन चीजों का मिलान कर रहे हैं। तो यहाँ पे जैसे अभी हम आपसे कहते हैं कि काला बादल, ठीक है, क्या कहा हमने? काला बादल। फिर हमने कहा सफेद घोड़ा, क्या बोल दिया हमने? सफेद घोड़ा। अब जैसे हमने यहाँ लिख देते हैं, इन्हीं दोनों शब्दों को लिख देते हैं हम। हमने लिख दिया कृष्ण मेघ और फिर हमने लिख दिया श्वेतः अश्वः, ठीक है। अब हमने लिख दिया यहाँ पे लाल, अब हम कहते हैं लाल बेल है, बेल कैसी है? लाल कलर की है, तो हमने लिख दिया रक्ता लता। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे किन्हीं किन्हीं किसी किसी चीजों की यहाँ पे क्वालिटी बताई जा रही है। जैसे कहा कृष्ण मेघ यानी काला बादल, तो बादल तो बादल ही है, लेकिन कभी वो काला हो जाता है और कभी-कभी आपने देखा होगा कभी-कभी लाल भी हो जाता है। होता है जब हमारा कैसा होता है, सूर्य जब अस्त होने वाला होता है उस समय पे कभी-कभी बादल कैसे हो जाते हैं, लाल भी हो जाते हैं। तो यहाँ कहा कभी नीला भी दिखने लगता है, भाई अलग-अलग रंग के हो जाते हैं। तो यहाँ पे मेघ की, बादल की विशेषता बताई कि वो कैसा है, काला है। तो जो कृष्ण शब्द है वो विशेषण बन गया। क्या बन गया? विशेषण बन गया। अब किसकी विशेषता बताई जा रही थी? काला जो शब्द था, काला क्या था? बादल था, आदमी था, लड़का था, लड़की थी, या कौन था? तो बोले वो मेघ था, यानी वो बादल था। तो मेघ हो गया विशेष्य। समझ गए? अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या लिखा है? श्वेत अश्व। श्वेत यानी सफेद, अश्व का अर्थ हुआ घोड़ा, श्वेत अश्व। तो घोड़ा क्या कैसा है, उसकी विशेषता क्या है, उसकी क्वालिटी क्या है? तो कहेंगे वो सफेद है। तो सफेद शब्द जो श्वेत शब्द है वो बन गया विशेषण, ठीक है। और किसकी विशेषता बताई जा रही थी, किसकी क्वालिटी बताई जा रही थी? अश्व की, घोड़े की। तो घोड़ा हो गया विशेष्य। क्योंकि ये तो भाई उत्तर तो आपको सब जगह मिल जाते हैं कि ये इसका विशेषण ये बना, इसका ये बना, लेकिन क्या होता है वो तो हमें पता चल जाए कि विशेषण क्या होता है, विशेष्य क्या होता है। बहुत सारे बच्चे कमेंट करके भी हमें बोलते हैं कि मैम विशेषण विशेष्य है क्या, ये बता दीजिए। तो इसीलिए हमने आपको बता दिया इसके मेलन करने से पहले।
तो जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है सर्वेशाम, अच्छा हमें पाठ में से ढूंढने हैं, ये जो हमें विशेषण विशेष हैं बहुत सारे पाठ में आए थे और जब पाठ में आ रहे थे तब भी हम आपको बताते हुए जा रहे थे कि देखते जाइए यहाँ पे ये शब्द इसकी विशेषता बता रहे हैं। जैसे हमने कहा कि बालक जाता है, बालक विद्यालय जाता है, और उसी में हमने कह दिया एक बालक विद्यालय जाता है, तो जो एक शब्द है, संख्या शब्द है, वो भी उसकी विशेषता बन गई। क्या बन गई उसकी विशेषता। अब हमने कहा अधिकार है, लेकिन कैसा अधिकार है? बोले अपना अधिकार है, तो स्वाधिकार है, मौलिक अधिकार है। तो कैसा अधिकार है? तो मौलिक जो शब्द है वो अधिकार की विशेषता बता रहा है। बालक है, बोले बालका नाम बालकों का, बोले कैसे बालकों का? सभी बालकों का, तो सर्वेशाम शब्द बालकों की विशेषता बता रहा है। कहते हैं अल्प वयस्का, अल्प वय, वय का अर्थ होता है आयु, अल्प का अर्थ होता है कम, कम आयु की है। वयस्क जो शब्द बनता है वो किससे बनता है? वय से। वय का अर्थ होता है आयु या उम्र, कम उम्र की। तो कौन थी? बोले यह कम उम्र की है। ऐसा मालिनी कहती है कि यह तो कम उम्र की है। तो किसकी बोल रहे थे वो? जो पुत्री थी उसके बारे में बोल रही थी। तो क्या विशेषता बनी? कम उम्र की तो है, लेकिन कौन है? यह। तो यह शब्द भी क्या बन गया? उसका विशेषण बन गया। यहाँ पे ध्यान रखिएगा, संस्कृत में जो हमारे विशेषण बनते हैं वो केवल नीला, काला, सफेद, काला, सुंदर, मोटा, मीठा यही नहीं बनते हैं। यहाँ पर जो सर्वनाम शब्द होते हैं वो भी यहाँ पर विशेषण बन जाते हैं। जैसे एषा हमारा सर्वनाम शब्द है, ये भी विशेषण बन गया। ठीक है। अब कहते हैं विद्यालयम, कैसे विद्यालय? कहते हैं स्व सर्वकार्यम विद्यालय, सरकारी विद्यालय। विद्यालय तो है, तो कैसे है वो? सर्वकारी है, सरकारी है। तो सरकारी शब्द किसकी विशेषता बना? विद्यालय की विशेषता बता रहा था। यहाँ पे समीप स्थित, समीप में स्थित कौन है? बोले समीप में स्थित कौन? घर था किसी का, पुस्तकालय थी, उद्यान था, क्या था? नहीं, विद्यालय। विद्यालय में, समीप में स्थित विद्यालय में। सर्वासाम, सर्वासाम किसके लिए? सभी। अब यहाँ पे देखिए सर्वेशाम ने कहा कि ये पुल्लिंगवाची शब्द है, यानी सभी शब्द तो है, इसका भी अर्थ सभी निकल रहा है, सभी का, इसका भी अर्थ निकल रहा है सभी का, और इसका भी अर्थ निकल रहा है सभी का। अंतर क्या है? क्यों यहाँ पे बालक लिख दिया, यहाँ पे बालिका लिख दिया? क्योंकि सर्वेशाम जो शब्द है वो पुल्लिंग वाला है, तो यहाँ पे जो इसका विशेष्य आएगा वो पुल्लिंग वाला बालक आएगा। यहाँ पे जो सभी का शब्द तो निकल रहा है अर्थ, लेकिन सर्वाशाम शब्द किसका है? स्त्रीलिंगवाची है, इसीलिए जो इसका विशेष विशेष आएगा वो कौन सा आएगा? स्त्रीलिंगवाची आएगा, इसलिए बालिका यहाँ लगाया गया।
क्यों ऐसा नहीं किया कि सर्वेषाम बालिकाओं को जोड़ दिया जाए और सर्वासाम इनको जोड़ दिया जाए? नहीं, इसलिए क्योंकि भाई पुल्लिंगवाची शब्द है वो पुल्लिंग की विशेषता बताएगा, स्त्रीलिंगवाची शब्द स्त्रीलिंग की विशेषता बताएंगे। आप कहेंगे ऐसा भी होता है, हाँ बिल्कुल ऐसा ही होता है। इनमें अब आपको थोड़ा ये पहले समझ लीजिए, फिर विभक्तियां भी बताएंगे इसमें। अब निशुल्कम क्या, गणवेशम, गणवेश कैसी, निशुल्क। अब इन्हीं में अब हम आपको विभक्तियां बता देते हैं, ठीक है, कि कैसे हमारे जो विशेषणवाची शब्द होते हैं अपना रूप बदल देते हैं। अब जैसे मान लीजिए हमने कहा कि एक लड़का, एक लड़की और एक फल। अब इन तीनों में अंतर क्या है, देखिए हमने लिख दिया यहाँ पे एक लड़का, लड़के को क्या कहते हैं, बालक, ठीक है। एक लड़की तो क्या कहेंगे, एक बालिका, ठीक है। फिर कहा एक फल, तो हमने कह दिया यहाँ लिख दिया एक फल। तीनों में अंतर क्या है कि ये है हमारा पुल्लिंगवाची, ये है हमारा स्त्रीलिंग और ये हुआ हमारा नपुंसकलिंग, ठीक है। तो जो एक शब्द है, एक कितने कहेंगे एक, तो एक शब्द भी उसकी विशेषता बता रहा है। तो ये इनके रूप जो है संस्कृत में बालक के अनुसार, बालिका के अनुसार और फल के अनुसार बदल जाएंगे। तो जैसे अगर हमने बालक शब्द में इन तीनों में हम प्रथमा विभक्ति लगा देते हैं, बालक में प्रथमा विभक्ति एक वचन लगाई तो बालक बन गया बालकः, बालिका बन गई बालिका, क्योंकि बालिका में प्रथमा विभक्ति एक वचन लगा देने पर भी उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है, और फल बन गया हमारा फलम। तो अब इनके रूप कैसे बदलेंगे, तो एक जो शब्द है बालक के लिए आ जाएगा एकः, बालक में प्रथमा विभक्ति तो एक में भी प्रथमा विभक्ति, बालिका में तो इसमें भी हमारी एकः बालकः, एका बालिका, और फलम में हमारा मां हलंत लग जाता है तो एक में भी मां हलंत लग जाएगा, एकम फलम। एकः बालकः, पुल्लिंग बदला, लिंग बदला यहाँ पे, और हमारा विशेषण का भी यहाँ पे लिंग विभक्ति वचन बदल गया, एका बालिका और एकम फलम। अच्छा, इसी में हम आपको ले लेते हैं जैसे मनोहर शब्द, कहते हैं मनोहर बालक है, मन को हरने वाला, इतना सुंदर बालक है, ठीक है। तो अब हमने सुंदर शब्द के लिए हमने मनोहर शब्द ले लिया, ठीक है, या उत्तम शब्द ले लीजिए, उत्तम ले लीजिए, मनोहर ले लीजिए, ये लिख दिया उत्तम और यहां लिख दिया बालक, उत्तम बालक, उत्तम बालिका, और हमारा हो गया उत्तम फल हो गया, या उत्तम मित्र ले लीजिए, मित्र हमारा नपुंसक लिंगवाची होता है। तो ये उत्तम जो शब्द है, उत्तम सुंदरता का ही अर्थ बताएगा, अच्छे का ही अर्थ बताएगा, अच्छाई का ही अर्थ बता रहा है, लेकिन विभक्ति के अनुसार बदल जाएगा। यहाँ हमने कहा बालकः तो ये उत्तम हो जाएगा उत्तमः, यहाँ हो गई बालिका तो ये हो जाएगा उत्तमा, और यहाँ हो गया मित्रम विभक्ति युक्त तो उत्तम भी बन जाएगा उत्तमम।
ठीक है, तो जहां पे जिस विभक्ति का विशेषण पूछा जाता है, विशेषण शब्द उसी विभक्ति का आता है। तो यहाँ पर भी पता है, देखिए यही चीज हुई है। अब आप देखिएगा विद्यालय शब्द दो जगह थे, एक यहाँ पे विद्यालयम था, एक यहाँ पे विद्यालय था। क्यों ऐसा हुआ कि सर यहाँ पे भी सरकारी विद्यालय, यहाँ पे भी समीप विद्यालय, लेकिन क्यों यहाँ पे सरकारी के साथ में विद्यालयम लगाया गया और समीप स्थे के साथ में विद्यालय लगाया गया, ऐसा क्यों हुआ? वो इसलिए हुआ कि सर्वकार्यम शब्द में हमारी कौन सी लगी थी? बोले नपुंसक लिंगवाची। नपुंसक लिंगवाची कौन सी विभक्ति थी? बोले प्रथमा और द्वितीया में एक जैसे रूप बनते हैं, फलम और फलम। तो कह रहे हैं अगर यहाँ पर मां हलंत था प्रथमा द्वितीया वाला, तो यहाँ पर भी विद्यालय में हम प्रथमा और द्वितीया वाला विद्यालय का रूप ढूंढेंगे। इसीलिए यहाँ पे हमने विद्यालयम को सर्वकार्यम से मिलान किया। यहाँ देखिए समीप स्थे, स्था धातु में एक ही मात्रा लगी है जो सप्तमी विभक्ति बता रही है कि समीप स्थे में सप्तमी विभक्ति है, तो विद्यालय भी हमने वो वाला ढूंढा कि समीप में स्थित विद्यालय में, क्योंकि यहाँ पे मैं का अर्थ आ रहा है तो हमारा जो विशेष्य बनेगा वो भी सप्तमी विभक्ति वाला कहीं ना कहीं होगा, इसीलिए यहाँ पर सप्तमी विभक्ति का विशेषण था। तो यहाँ पे सप्तमी विभक्ति का कौन सा शब्द था? तो बोले विद्यालय था, इसीलिए यहाँ पे विद्यालय बनाया गया। ठीक है, यहाँ देखा निशुल्कम, तो जैसे फलम तो गणवेशम, देखिए एक ही जैसे रूप बन रहे हैं, एक ही विभक्ति जैसे रूप बन रहे हैं। सर्वासाम, यहाँ स्त्रीलिंग हो गया था रूप षष्ठी विभक्ति बहुवचन का, तो स्त्रीलिंग वाला ही षष्ठी विभक्ति बहुवचन बालिका नाम ढूंढा। सर्वेशाम में षष्ठी विभक्ति बहुवचन थी पुल्लिंग वाली, तो यहाँ पर भी षष्ठी विभक्ति बहुवचन पुल्लिंग वाली लगाई गई। यहाँ पे मौलिकः प्रथमा विभक्ति एक वचन, तो अधिकारः प्रथमा विभक्ति एक वचन। एषा स्त्रीलिंग प्रथमा विभक्ति एक वचन, तो अल्पवयस्का, देखिए बढ़िया की मात्रा वाला, यहाँ पे भी प्रथमा विभक्ति एक वचन। सर्वकार्यम, तो ये सभी हमने आपको बता दिए। ठीक है, तो विशेषण विशेष ध्यान कीजिएगा। अब जरा हमने ये बता दिए हैं, इन्हें जरा अपने पाठ में भी ढूंढिएगा, अनुवाद करवाया है वहां पे भी ढूंढिएगा, वहां पर भी हम आपको बताएंगे, वहां पे हम बता ही चुके हैं ये सारी चीजें कि विशेषण विशेष से देखिए समान बिल्कुल एक जैसे आ रहे हैं। ठीक है, इस तरह से ये पाठ हमारा यहाँ पर हो जाता है समाप्त। ठीक है, एक पहले वीडियो में हमने आपको पूरे अनुवाद करवा दिए, इसमें हमने आपको अभ्यास करवा दिए, और इन दो वीडियो में हमारा ये नवा पाठ है जो वो हमारा पूरा हो गया, नवमा पाठ। ठीक है, अच्छा अब ये सारे वीडियोस आपको हमारी वेबसाइट पे भी आसानी से मिल जाएंगे। करना क्या है, गूगल टैब पे जाइए, लिखिए magnet brains dot com, enter करते हैं, वेबसाइट पेज ओपन हो जाता है। अच्छा, यहाँ पे आपको क्लासेस दिखने लगेंगी। मान लीजिए आप क्लास 7th को क्लिक करते हैं तो आपके सामने क्लास 7th के सब्जेक्ट्स आ गए।
संस्कृत को क्लिक किया तो आपके सामने संस्कृत का पेज ओपन हो गया। यहाँ पे चैप्टर वाइज वीडियोस मिल जाएंगे। किसी भी चैप्टर को ही अकेले पढ़ना है, पूरी प्लेलिस्ट नहीं आपको परेशान करेगी कि आप पूरी प्लेलिस्ट में ढूंढते रहें, क्योंकि एक चैप्टर नहीं है, अपने चौदह पंद्रह पाठ पढ़ेंगे अपन तो उनमें आपको सिर्फ किसी बीच के पाठ का अभ्यास अकेला रह गया है आपको पढ़ना। तो कैसे पढ़ सकते हैं, जैसे चैप्टर वन खोला तो उसके तीन लेक्चर ही दिखेंगे, पूरी लंबी प्लेलिस्ट में नहीं ढूंढना है। यहाँ अनुवाद होगा, अभ्यास वन, अभ्यास टू, अब आपको कौन सा अभ्यास देखना है क्लिक कीजिए, आपके सामने वही हो जाएगा। आपने अनुवाद को क्लिक किया तो आपके सामने अनुवाद हो गया, आ गया वीडियो। नेक्स्ट पे चली जाइए तो नेक्स्ट वीडियो इसके बाद कौन सा आप करवाया है। मतलब एक बार में आपने एक पाठ को खोला और आपने एक बार में पूरी उसकी पढ़ाई कर ली। आसानी से फिर इसीलिए कही जाती है कि यहाँ पे वेबसाइट पे आपको आसानी से ये चीज़ें मिल जाएंगी। तो पढ़ते रहिए Magnet Brains के साथ में। नेक्स्ट वीडियो में हम एक और नया पाठ अपना अच्छा शुरू करने वाले हैं, विश्व बंधुत्वम, यानी विश्व का में जो भाईचारे की भावना हमारे विश्व में हो, आपस में हो, इस चीज़ को हम पढ़ेंगे अपने अगले पार्ट में। तो हमारे चैनल को भी लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।